भाई जैसे हेल्थ का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक वैसे ही टेस्ट का ध्यान रखना भी बेहद ज़रूरी है। तो इसलिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पौष्टिकता से भरपूर मूली से बनी कुछ अलग रेसिपी, जो आपको, आपके परिवार को, आपके दोस्त को ये रेसिपी ज़रूर और बेहद पसंद आएगी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने परिवार, अपने दोस्तों या मेहमानों से जमकर तारीफ पाइए। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ मैं आपका आपके अपने चैनल Ghar Ka Khana Sehat Ka Khazana में। तो चलिए इस शानदार सी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें यहाँ पे चाहिए दो मूली। मूली को एक एक करके इस तरह से हम छील लेंगे और फिर इसको हम कद्दूकस कर लेंगे इस तरह से। मूली को कद्दूकस करने के बाद हम यहाँ पर लेंगे एक छोटा टुकड़ा अदरक का, इसको भी हम इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे। अदरक को कद्दूकस करने के बाद यहाँ पर हमने लिए है मूली के पत्ते। तो मूली के पत्तों को फेंकने के बजाय हम इस रेसिपी में इसका इस्तेमाल करेंगे। बहुत ही पौष्टिक होती है मूली के पत्ते। इसको हम इस तरीके से बारीक बारीक काट लेंगे। मूली से भी ज़्यादा मूली के पत्तों में हेल्दी तत्व होते हैं, तो इसको बिल्कुल भी फेंके नहीं, वेस्ट मत कीजिए इसको। इस तरीके से हम इसको बारीक बारीक काट लेंगे और धोकर अच्छे से धो लेना है। और अब हम लेंगे एक कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। जब तक तेल यहाँ पर गर्म हो रहा है तो यहाँ पर हम ले लेंगे एक इस तरह से हम एक बड़ा बर्तन हम ले लेंगे। इसमें हम डालेंगे मूली के पत्ते बारीक कटे हुए। फिर हम इसमें डालेंगे कद्दूकस की हुई मूली और अब हम इसमें डालेंगे कद्दूकस किया हुआ अदरक। और अब हम डालेंगे इसमें दो बारीक कटी हरी मिर्च, थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया हम इसमें डाल देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, स्वाद अनुसार नमक डालें। और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला पाउडर। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा एक चुटकी करीब मीठा सोडा। और थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे अजवाइन। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग। और अब हम इसमें डालेंगे बेसन। और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा बेसन इसमें कम लग रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा बेसन और मिला देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। टोटल हमने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम बेसन का यूज़ किया है। वैसे मूली में बहुत सारा रस होता है तो इसमें ये अच्छे से बैटर बन जाता है, लेकिन ज़रूरत लगेगी तो हम इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे। जैसे कि यहाँ पर हमें थोड़ा सा इसमें पानी डालने की ज़रूरत लग रही है तो इसमें थोड़ा सा हम पानी इसमें ऐड कर देंगे और इसे फिर अच्छे से मिक्स कर देंगे कर लेंगे। अच्छे से फेंट लेना है इसको, जितने अच्छे से फेंटेगा उतना अच्छा पकौड़े बनकर तैयार होंगे। आप इसमें थोड़े से चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको थोड़े से क्रिस्पी पकौड़े चाहिए तो। तो यहाँ पर हमारा तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और अब हम बैटर में से थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेकर तेल में डालते जाएंगे। जितने इसमें आसानी से आ जाए एक बार में उतना हम इसमें पकौड़े डाल देंगे तलने के लिए।
पकौड़ों को तेल में डालने के बाद इसको हम इस तरीके से उलट पुलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक तलेंगे। तो हमें इसे इस तरह से बीच बीच में उलटते पुलटते रहना है ताकि पकौड़े हमारे चारों तरफ से अच्छे से सिके। इसको थोड़ा सा इस तरह से दबा दबा के भी अच्छे से पका लेंगे ताकि अच्छे से पक जाए। तो पकौड़े हमारे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, इसको हम निकाल लेंगे। बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर कलर आया इसमें और बहुत ही क्रिस्पी लग बने हैं पकौड़े। बहुत ज़्यादा खाने में टेस्टी भी हैं, तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं चाय या सॉस के साथ। बना के देखिएगा ज़रूर कभी। तो फिलहाल हम इसकी बनाएंगे सब्ज़ी। तो पकौड़े हमारे बन चुके हैं। यहाँ पर हमने ले लिया मिक्सर जार, इसमें हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ प्याज हमने लिया, इसको इस तरह से कट कर लिया है रफली और इसको हम इस तरह से पीस लेंगे। दरदरा देख रहे होंगे आप, हमने इसे दरदरा पीसा है, फाइन पेस्ट नहीं बनाना इसका। इसी तरह से हमने यहाँ पर लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, जिसको हमने रफली चॉप करके डाला है। और साथ में इसमें डाल रहे हैं एक मोटी वाली जो इलायची होती है ना, काली वाली, बड़ी इलायची से कहते हैं, वो इसमें हम डाल देंगे इस तरह से। और इसको फिर बारीक पीस लेंगे, सॉरी दरदरा पीस लेंगे। तो ये देखिए हमने इसको बहुत ज़्यादा बारीक नहीं बनाया है, इसको हमने दरदरा पीसा है, दरदरा बन, पेस्ट बनाना है इसका हमने। तो इसके बाद अब हम ले लेंगे यहाँ पर एक कढ़ाई ले लेंगे, कोई भी बर्तन ले लें आप, और इसमें डाल देंगे जिसमें हमने पकौड़ा बनाया था ना, वही तेल हमने इसमें यूज़ करें। तो दो टेबल स्पून हमने इसमें तेल डाला है और तेल हमारा तो पहले से ही गर्म है ही, तो गैस को कम कर देंगे और डाल देंगे इसमें तीन से चार करीब तेज़ पत्ते हम इसमें सबसे पहले डालेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग, हम इसमें डालेंगे, ज़्यादा हींग नहीं डालेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा, कुछ सेकंड्स इसको हम भून लेंगे। जीरा भुन जाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज बारीक कटे प्याज और इसको हम हल्का ब्राउन होने तक भूनेंगे। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ हल्का भूनेंगे क्योंकि हमें इसमें लहसुन भी भूनना है। तो प्याज हमारा हल्का ब्राउन हो गया है, इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच करीब कुटा हुआ अदरक और इसको हम चलाते हुए इसको भी हम भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तो प्याज और लहसुन हमारा भुन चुका है और अब इसमें डाल देंगे प्याज का पेस्ट, हम इसमें डाल देंगे और इसको भी हम चलाते हुए एक दो मिनट तक भून लेंगे ताकि इसका भी कच्चापन निकल जाए। प्याज का पेस्ट हमारा भुन चुका है, तो अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच करीब कुटा हुआ अदरक और साथ में हम इसमें डाल देंगे दो बारीक कटी हरी मिर्च और इसको अच्छे से मिक्स करके एक दो मिनट तक इसको भी हम भून लेंगे ताकि इसका भी कच्चापन निकल जाए। तो प्याज, अदरक, लहसुन सब हमारा अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे।
और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच करीब नमक, स्वाद अनुसार नमक डालें आप, और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे दालचीनी पाउडर, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच करीब कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आता है, तीखा नहीं होता ज़्यादा ये, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं तीखा। तो इसे हम लो फ्लेम में एक दो मिनट तक इस तरह से चलाते हुए भून लेंगे। तो मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं और अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच करीब भुना हुआ बेसन हम इसमें डाल रहे हैं। तो दो चम्मच इसमें भुना हुआ बेसन डाल दें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। बेसन को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी, हम इसमें डाल देंगे। बहुत बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इससे, टेस्ट बहुत ज़्यादा एनहेंस हो जाता है। तो मिक्स कर लेंगे इसको भी हम। कसूरी मेथी को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डाल देंगे पानी, करीब आधा गिलास करीब हम इसमें पानी डाल देंगे और इसको हम अच्छे से चला लेंगे एक बारी। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढककर दो मिनट तक लो फ्लेम में पकने के लिए छोड़ देंगे। बीच बीच में चेक करते रहेंगे। तो ढक देते हैं इसको हम। तो दो मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए मसालों ने तेल छोड़ दिया है, बहुत सुंदर कलर आया है और बहुत ही सुंदर सौंधी सौंधी खुशबू आ रही है सभी मसालों की भुनने की और बहुत बहुत सुंदर कलर आया, मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे दो छोटे गिलास हम इसमें गर्म पानी डाल रहे हैं। गर्म पानी डालने से सब्जी बहुत जल्दी बन जाती है। पानी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा तरी वाली सब्जी पसंद है तो आप इसमें थोड़ा पानी और डाल दीजिए। अगर आपको कम तरी वाला पसंद है तो आप इसमें कम पानी डालिए। ढक कर अब हम इसे दो मिनट तक पकने देंगे। तो दो मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं। सबने बीच बीच में भी चेक किया था, चलाते रहते हैं बराबर इसको। तो ये देखिए जो हमने ग्रेवी बनाई है इस सब्जी की, बहुत ही अच्छी बनी है। ग्रेवी ना ही ज़्यादा गाढ़ी है और ना ही ज़्यादा पतली है। तो अब हम इस पर डाल देंगे जो हमने मूली के पकौड़े बनाए थे वो इसमें हम डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ऑलमोस्ट मूली की ये नई तरीके की सब्जी बनकर रेडी है। बस इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बनकर रेडी है टेस्टी मूली करी की ये शानदार स्पेशल रेसिपी। गैस को हम बंद कर देंगे। तो अगर आप मूली की इस नई रेसिपी को इस तरीके से बनाकर खाएंगे तो डेफिनेटली बार बार आपका इसे खाने का मन करेगा।
तो इसे हम एक बोल में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है और टेक्सचर देखिए, बहुत बहुत लाजवाब सब्जी बनी है, मज़ेदार सब्जी बनी है। थोड़ा सा हरे धनिया से इसे गार्निश कर लेते हैं। लौकी के कोफ्ते तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन एक बार मूली के कोफ्ते ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, रेसिपी पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए, लाइक ज़रूर ज़रूर कीजिए। और अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए।
वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।
तो हम मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.